assuming surrender bill आज हम इस वीडियो में सिखेंगे कि da Tongle के माद़े में से प्रसर्यंडर फोर्वड इंब नेजर पर स्रेंडर बिल किस प्रकार बनाते हैं मैं आपका साथ प्रमोष बनाने वहाल स्धिक से हैं। इसमें प्रमुक् घैपस को फॉलो करते हूए धाय चलिए शुरू करते हैं प्लमनेजर की साइट से हैं, प्लमनेजर की साइट KPों लिये, सब सुरू करते हैं एं, बिल नमर अलोकेशट से हैं, बिल नमर arcade विल प्रोसेसिंग में हैं, बिल नमरा लोकेशट क्लिक किया select option में बिल अलोकेश्ट, बिल टाइप, बिल टाइप में स्रेंडर बिल 15 डेज, बिल सब टाइप डिसेबल है, कुछ भी नहीं लिखा जाएगा, object head 01, month, अगस्त, year 2020, बिल डेट आज की, 11 अगस 2020, बिल नमर 48, बिल नेम, पी ओ मेगा ग्रूप, और submit, submit पर कलिक करेंगे, बिल रजिस्टर डिटेल एड़ेड सक्सेसफुली, ओके, बिल रजिस्टर हो चुका है, अब हम चलेंगे, स्रेंडर बिल प्रोसेस, अब हम करेंगे, स्रेंडर बिल प्रोसेस, इसके लिए, बिल प्रोसेसिंग में है, स्रेंडर 15 डेज, प्रिप्रेशन, इसमें है, स्रेंडर 15 डेज नीचे surrender deduction यह income tax की कटोती एड करने की काम आता है इसको बाद में देखेंगे पहले चलते हैं surrender 15 डेज पर अगस्त 2020 बिल पियो ग्रूप विप्टी अवरस 2020 21 बिल नमर 48 सेलेक्ट ओर्डर नमर अभी सेवंथ पे कमिशन में 17 डियरेट चल रही है तो हम यहां यह FD रूल वाला जजेज की लिए था बाकी सेश क्रमचारियों के लिए सेवंथ पे कमिशन यह बावन नमर वाला है यह से करना है से सेक्षन डेट 11 अगस्त अगर इंप्लोई का ट्रांस्पर हो गया है और उसको यहां एड करना है तो अध्र ओपीस एंप्लोई में नहीं तो सीधा मैं यहां मल्टीपल कर रहा हूं परी करमचारियों के एक साथ बनाना है लेकिन यहां मल्टीपल वाला उप्शन क काम नहीं कर रहा है २ोटाटापांड हम चलते इंडियज्वल पर यहां इंडियज्वल पर क्लिक करके एक-एक-एकर utilized को यहां एड़ करेंगे यहां सरच्ञ इंप्लोई आईडी कभी काम करता हैं कभी काम नहीं करता है मैं सच्ञेस्ट करूँँ हैं आपको रच्ग our यह एड़ पर क्लिक किया surrender details inserted successfully ओकी अगला करमचारी की detail एड़ हो गई है next अगला क्रमचारी नेमीचन एन नाम आ गया है नेमीचन जी का नाम पर क्लिक किया add करेंगे surrender details inserted successfully इसी तरह मुझे दो क्रमचारी को नाम और एड़ करने हैं तो मैं यहां दो क्रमचारी को नाम और एड़ कर लेता हूं एड़ हो चुके हैंगे यह total चार क्रमचारी का मुझे बिल बनाना था तो चारों का नाम आ गए है अगर इसी का नाम हटाना हो गलती से आ गया है तो box म हम इसको delete भी कर सकते हैं इसके लाव एक बार हमें यह जो amount है gross amount है एक बार check कर लेंगे हमने जो order बनाया था उसमें surrender की जो राशी बन रही है उससे इसका मिलान कर लेंगे कि जो राशी pay manager पर आई है वो बिल्कुल सही तो है ना कहीं कोई गलती तो नहीं रह गई है अगर हम में income tax add करना है तो उसके लिए चलेंगे हम surrender deduction में मुझे कुछ क्रमचारियों के add करना है तो मैं यहां surrender deduction में अगस्ट दो हजार बीस बिल बिल पियो ग्रूप यहां बिल नमर 48 मुझे यहां रूपर राम जी के add करना है basic और डिये तो already है add deduction पर चलेंगे add deduction पर click किया select deduction में i tax income tax amount जितना आप चाहो मैं यहां पांचार रूपे लिखके submit कर रहा हूँ deduction inserted successfully okay edit करेंगे मुझे एक क्रमचारी का नाम यहां add हो चुकी एक क्रमचारी का और भी add करना है निमिचंजी के यहां add करेंगे deduction में यहां income tax amount में 5,000 रूपे submit deduction inserted successfully बहार निकलेंगे इस तरह यह हमारा surrender bill का process हो चुका है जैसे salary bill में हम process करते तो वहां message आता है salary bill processed इस तरह का यहां कोई message नहीं आएगा यह surrender bill process हो चुका है अब हम अगला step पर चलेंगे अगला step है डोकोमेंट अपलोड डोकोमेंट अपलोड करेंगे ओथराइजेशन में है डोकोमेंट अपलोड ऑथराइजेशन में डोकोमेंट अपलोड पर क्लिक किया 2020 अगस्त बिल टाइप surrender bill ग्रूप नेम पीयो ग्रूप बिल नमर 4888 चैक सेंक्षान ओफ सेंक्षेंडडर ओडर को यहां सेलेक्ट किया है मैंने चूज फाइल वह फाइल ओडर है वह यहां है लाएंगे यह डेक्ष्ट ऑपर पीय got का मैं यहां से इसको सेलेक्ट कर रहा हूं और नीचे ओपन पर क्लिक करेंगे तो हाँ यह सेलेक्ट हो गए आप सब्मिट करेंगे सब्मिट पर क्लिक किया यह डिजिटल साइन है किस तरह होते हैं इसका मैं आई बटन में लिंक देदूँ में महां से आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगला नेक्स्ट इस्टेप है यहां box में tick करेंगे box में tick करके bill को select करेंगे यह CA का bill है CA और ASF का पता यहां से चलता है यहां CA लिखावा है यह CA का bill है CA के bill के amount है वो ASF और CA में एक निश्थी तनुपात में यहां लिखने होती है अब hard and fast rule रहा नहीं है हम यह CA में ही यह सारी रासी लिख रहा हूं और submit कर रहा हूं details inserted successfully okay validate budget पर क्लिक करेंगे क्लिक किया budget validated successfully okay forward पर क्लिक करेंगे forward पर क्लिक किया expenditure exist budget amount so bill not forwarded खेरा कि budget नहीं है इसलिए बिल्को forward नहीं किया जा सकता यहां हम okay कर रहे हैं okay करेंगे अब वापिस चलते हैं एक बार select bill type bill type में surrender bill bill name po group वापिस bill को select करेंगे box में ticker के bill को select किया यहां budget नहीं है CA में budget नहीं है चलो budget चेक कर लेते हैं budget कितना है हम IFMS लिक कर सर्च करेंगे तो यहां सबसे उपर इपर IFMS की site खुल गई है क्लिक करेंगे यहां login करेंगे login करने के लिए username है guest और password है guest at the rate of 321 guest और guest at the rate of 321 यहां budget पर क्लिक करेंगे बजट पर क्लिक करेंगे मैं अब login ID ID है guest और password है guest at the rate of 321 security code में capture डालेंगे login करेंगे welcome to IFMS okay finance finance में है budget distribution में report में latest budget balance in passbook format पर क्लिक करेंगे financial year 2020 office ID office ID हमारे iSchool के नाम के आगे रहती जैसे यहां है 12109 तो office ID 12109 summary with expenses पर क्लिक करेंगे budget head budget head का पता हमें यह से चल जाएगा 22 02 01 113 01 01 यह budget head है यह हमें वहां लिखना है तो लिखते हैं 22 02 01 113 01 01 और 100 report पर क्लिक करेंगे 100 report पर क्लिक किया तो report download होगा यह चेक करते हैं यहां यह सेंट्रल असिस्टेंट इसमें बजट है 41,190 रुपे और यह स्टेट फंड स्टेट फंड में है 6,33,270 रुपे यह में बजट कम था इसलिए फोरवर्ड नहीं हुआ हम इसी अनुपात में डाल लिखेंगे मैं यहां अब कोई इसका hard and fast रूल नहीं है पहले जुरूर था साट चारिस का लेकिन अभी जिस हैड में बजट हो उस हैड में राशी डाल दो मैं यहां SF में एक लाख रुपे लिख देता हूं CA में एक लाख कम कर देता हूं एक हटा देता हूं यहां पिछे से तो पिछे 24,500 पिछे शुरुपे बच गई अब सब्मिट करते हैं डिटेल्स इंसर्टेड सक्सेसफुली ओके वेलिडेट बजट करेंगे बजट वेलिडेटेड सक्सेसफुली ओके फोर्वार्ड करेंगे बिल फोर्वार्ड सक्सेसफुली अब की बार फोर्वार्ड हो गया बिल फोर्वार्ड हो गया अब हम चलें इसके लिए रिपोर्ट में है सेंडर रिपोर्ट सेंडर रिपोर्ट में आगे है सेंडर फिप्टीन डेज इनर इस पर क्लिक करेंगे 2020 अगस्त ग्रूप नेम पियो ग्रूप बिल नमर अड़तारिस रिपोर्ट इनर इस पर क्लिक करेंगे ओपन करके देखेंगे हम एक बार चेक कर लेंगे इसको कि हम बिल सही बना आउटर इस रिपोर्ट ओपन करेंगे अगर आपने इंकम टेक्स की कटोती नहीं की है तो यहा फिर भी आप देखोगे तो पेज खाली आएगा अगर आपने सेडूल में इंकम टेक्स की कटोती की है तो वह दिखाएगा मैं यहां मैंने कटोती की है तो मैं सेडूल मैं देखूंगा सो रिपोर्ट ओपन यहां यह इंकम टेक्स की पांच सजार रुपी की कटोती अगर कटोती नहीं किये होती और फिर आप देखते तो यह पेज़ खाली आता अगर इंकम टकीस की कटोती नहीं हो तो इस सेडूल को देखने की जुरूरत नहीं है नेक्स्ट स्टेप डोकॉमेंट डीजिटल साइन ओथोराइजेशन में है डोकॉमेंट डीजिटल साइन 2020 अगस्त बिल्ट टाइप सरेंडर बिल ग्रूप टीओ ग्रूप बोक्स में टिकर के बिल को सेलेक्ट किया टोटल फाइल तीन इनर आउटर और सेडूल और यहां टोटल साइन फाइल जीरो है साइन बाई डीएसी पर क्लिक किया साइन फाइल पर क्लिक किया डीएसी डोंगल अब हम्में यहां देख रहे हैं कि total sign file हैं वो तीन हो चुकी है next step next step है will forward to treasury बिल को ट्रेजरी को forward करेंगे authorization में है bill forward to treasury अगस 2020 है बिल टाइप स्रेंडर बिल 15 डेज, बिल पी यू, यू ग्रूप, बॉक्स में टिकर करके बिल को सेलेक्ट किया, अब फोरवर्ड करेंगे, फोरवर्ड पर क्लिक किया, बिल फोरवर्ड एड सक्सेसफुली, ओके, यह हमारा बिल फोरवर्ड हो गया, अब हमें डाउन, रिप बिल कंप्लेट हुआ, इस बिल से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी, कमेंट्स, सवाल या सुझाव हैं, तो इंचे कमेंट्स बोक्स में लिखे, मैं उनका जबाब देने की पूरी कोशिस करूँगा,